हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। वर्तमान में बिजली के बिना हम जीवन यापन करने का सोच भी नहीं सकते। आज के समय छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा उपकरण बिजली से चलता है, जैसे टीवी, कंप्यूटर, ट्रेन, कूलर, पंखे, रोड लाइट, सिग्नल और मोबाइल चार्ज करने के लिए भी बिजली की ज़रूरत होती है। हम दिन रात घर तथा ऑफिस में बिजली का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन क्या आपने सोचा है कि इतनी बिजली आती कहाँ से है और बिजली कैसे बनती है? इस बिजली को बनाने में कितनी समस्याओं का सामना करना पड़ता है? अगर नहीं सोचा है तो इस वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिए। हम आप सभी लोगों को इस वीडियो में बताएंगे कि आखिर बिजली कैसे बनती है और बिजली को बनाने में कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। सबसे पहले मैं आपको आसान भाषा में समझाता हूँ कि बिजली कैसे बनती है। फैराडे नामक वैज्ञानिक के सिद्धांत के अनुसार जब दो बड़े शक्तिशाली चुंबकों के मध्य किसी कुंडली पर तांबे के तार को लपेटकर घुमाया जाता है तो तांबे के तार में बिजली पैदा हो जाती है। यह कुंडली शाफ्ट के द्वारा टरबाइन से जुड़ी होती है। बिजली बनाने के लिए इसी टरबाइन को घुमाना पड़ता है। टरबाइन क्या होता है तथा इस टरबाइन को घुमाने के लिए कौन-कौन से तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं, यह जानने के लिए इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिए। एक लोहे की मोटी शाफ्ट पर बहुत सारे पंखे लगे होते हैं, इसे ही टरबाइन कहते हैं। जब इन पंखों से पानी, हवा या गर्म भाप आदि टकराते हैं तो ये पंखे घूमने लग जाते हैं और जब टरबाइन घूमता है तो इसकी शाफ्ट के साथ जुड़ी कुंडली भी घूमने लग जाती है और बिजली बनना शुरू हो जाती है। टरबाइन को हाथ से घुमाने पर बिजली नहीं बनेगी क्योंकि इसे बहुत तेज़ी से घुमाना पड़ता है। बिजली घर में generator, जो कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, के द्वारा बिजली का उत्पादन किया जाता है। generator के अंदर के भाग को ही अल्टरनेटर कहा जाता है। इसमें दो शक्तिशाली चुंबक होते हैं और चुंबकों के मध्य एक कुंडली होती है जिस पर तांबे के तार लपेटे हुए होते हैं। बिजली का उत्पादन अल्टरनेटर के अंदर ही होता है। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि बिजली बनाने के लिए शक्तिशाली चुंबक में मौजूद कुंडली को घुमाना पड़ता है जो कि अल्टरनेटर के साथ जुड़ी होती है। टरबाइन को घुमाने के बहुत सारे तरीके होते हैं। चलिए एक एक करके मैं उन सभी तरीकों के बारे में बताता हूँ। पहला तरीका है पानी के द्वारा बिजली का उत्पादन करना। दूसरे तरीके की बात करें तो वह कोयला के द्वारा बिजली का उत्पादन करना। तीसरा तरीका है पवन चक्की के द्वारा बिजली का उत्पादन करना। चौथा तरीका है डीजल के द्वारा बिजली का उत्पादन करना। पांचवा तरीका है सौर ऊर्जा के द्वारा बिजली का उत्पादन करना। छठा तरीका है भूतापीय ऊर्जा या फिर जियोथर्मल पावर प्लांट के द्वारा बिजली का उत्पादन करना। सातवां तरीका है न्यूक्लियर ऊर्जा के द्वारा बिजली का उत्पादन करना। आठवां तरीका है नेचुरल गैस पावर प्लांट के द्वारा बिजली का उत्पादन करना।
और लास्ट जो कि नौवां तरीका है, बायोमास गैस पावर प्लांट के द्वारा बिजली का उत्पादन करना। पावर प्लांट में जो बिजली बनाई जाती है वह बहुत ही उच्च वोल्टेज की होती है, लेकिन घरों में 240 वोल्ट की बिजली काम में ली जाती है। ट्रांसफार्मर के द्वारा हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज तथा लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में बदला जा सकता है। इस वीडियो में आपने जाना कि बिजली कैसे बनती है, बिजली को बनाने में कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। बिजली घरों में जो बिजली बनाई जाती है वह बहुत ही उच्च वोल्टेज की होती है और तारों के द्वारा इसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर ट्रांसफ़र किया जाता है। आज भी अधिकतर बिजली का उत्पादन कोयले तथा पानी के द्वारा किया जाता है, क्योंकि इनसे बिजली उत्पादन करना सस्ता पड़ता है। तो दोस्तों, आप सभी लोगों को यह वीडियो देखकर कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिए। इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।